नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके चैनल Nai Umang में। जैसा कि आप सभी को पता है, मॉर्निंग में जो हमारी क्लास होती है hindi vyakrn क्लास होती है, और इसमें हम रोजाना क्या चालीस क्वेश्चन है वो एक टेस्ट के रूप में लगाते हैं। और इससे पहले अगर बात करें hindi vyakrn क्लास के बारे में तो हमारी पचपन क्लासें सॉरी पचपन क्लासें वो कंप्लीट हो चुकी है। आज ये हमारी छप्पनवीं क्लास है। तो इसमें भी क्या रोजाना की बात है आपको चालीस क्वेश्चन देखने को मिले, मिलेंगे और ये चालीस क्वेश्चन है वो आपको एक टेस्ट के रूप में लगाने और आपको जितने भी नंबर आते हैं आपको वो बताना है। सबसे बड़ी बात यह है कि अभी कल क्या है, रात को आठ बजे हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने घोषणा की कि अभी इक्कीस दिन के लिए पूरे देश में लॉकडाउन कर दिया गया है, तो इस लॉकडाउन का पालन जरूर करें, अपने घर से बाहर कम निकले, जितना हो सके अपने घर पर रहे और कोरोना जैसी इस महामारी से लड़ने के लिए कि आपको देश के लिए आपको सहयोग करना होगा, तो उसका जरूर पालन करें। आप एक जिम्मेदार नागरिक बने और अपनी जिम्मेदारी को पूरा करें। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस टेस्ट को। शुरू करने से पहले एक बार फिर से सभी को गुड मॉर्निंग, राम राम। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है, आपको बताना है कि मित्रता भाववाचक संज्ञा बनी, मित्रता भाववाचक संज्ञा बनी है कौन से शब्द से बनी है ये आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने है और पांच सेकंड का टाइम आपको दिया जा रहा है। बताइए सही जवाब क्या होगा इसमें। मित्रता भाववाचक संज्ञा वो किससे बनी है और चार ऑप्शन में से आपको जो सही लगता है उसको आपको चूज करना है। बताइए क्या होगा इसमें। तो जिसने भी इसमें ऑप्शन नंबर ए किया था जातिवाचक संज्ञा, बिल्कुल सही जवाब है। ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें जातिवाचक संज्ञा से। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है घोष वर्ण कौन सा है। घोष वर्ण पूछा आपसे कौन सा है, चार ऑप्शन आपके सामने है, बताइए सही जवाब क्या होगा इसमें। तो घोष वर्ण कौन सा है इसमें, जिसने भी ऑप्शन नंबर सी किया बिल्कुल सही जवाब है। ल है वो क्या है, घोष वर्ण है। बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है व्युत्पत्ति के विचार से संज्ञा के कितने भेद है। बताइए व्युत्पत्ति के विचार से संज्ञा के कितने भेद है और चार ऑप्शन में से आपको बताना है सही जवाब क्या होगा इसमें। चार ऑप्शन आपके सामने है, पांच सेकंड का आपको टाइम दिया जा रहा है, तो क्या आना चाहिए इसमें, चार ऑप्शन में से वो आपको बताना है। क्या आएगा इसमें, तो ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें, तीन आएगा। कितने, तीन है। कई बार क्या है, अगर सीधे पूछ लिया आपसे कि संज्ञा के कितने प्रकार है तो आपको क्या करना था वहाँ पे, आपको पांच करना होगा। मोस्टली क्या है, पांच ऑप्शन में दिया जाता है, तीन नहीं दिया जाता है। और व्युत्पत्ति के आधार पर अगर पूछ ले तो आपको तीन करना है। तो इसी तरह से आपको क्या थोड़ा अपने दिमाग को, अपने I Q को थोड़ा तेज करना है, इस चीज़ का आप क्या खास तौर पर ध्यान रखना है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है निम्न में से व्यंजनों का कौन सा क्रम सही है। बताइए निम्न में से व्यंजनों का कौन सा क्रम है वो सही है। चार ऑप्शन आपके सामने, आपको जो भी सही लगता है उसको आपको नोट डाउन कर लेना है। क्या आएगा इसमें चार ऑप्शन में से वो आपको बताना है। चार ऑप्शन है वो आपके सामने है, बताइए क्या होगा इसमें चार ऑप्शन में से क्या होगा। चार ऑप्शन में से जिसने भी ऑप्शन नंबर क्या है ए किया है बिल्कुल सही जवाब है, ए आएगा इसमें। सीधा याद रखना आपको, क च ट त प, ये एक क्या है शॉर्ट ट्रिक है इसकी, क च ट त प, इसको आपको याद रखना है हमेशा। ये क्या है क्रम वाइज आपके व्यंजनों का प्रकार होता है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द है वो संज्ञा है। बताइए निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द है वो संज्ञा का है। चार ऑप्शन आपके सामने है, चार ऑप्शन आपके सामने है। तो चार ऑप्शन में से आपको जो भी सही लगता है उसको आपको नोट डाउन कर लेना है। बताइए सही जवाब क्या होगा इसका चार ऑप्शन में से। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर बी किया था बिल्कुल सही जवाब है, क्रोध आएगा इसमें। क्या आएगा? क्रोध। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है कि वर्ग के प्रथम, तृतीय, पंचम वर्ण क्या कहलाते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये। वर्ग के प्रथम, तृतीय व पंचम वर्ण है वो क्या कहलाते हैं। चार ऑप्शन आपके सामने, आपको जो भी सही लगता है उसको आपको नोट डाउन कर लेना है। क्या आएगा इसमें? अगर आपने अभी लास्ट संडे को आपकी एक क्लास हुई थी उस हिंदी व्याकरण के स्वर व्यंजन की, अगर वो ज्वाइन किए तो आपके क्वेश्चन कतई गलत नहीं होंगे, तो एक बार उसको जरूर देखें। अगर आप Rajasthan high court group D की या फिर अन्य कोई तैयारी करें जिसमें क्या हिंदी सब्जेक्ट है वो आता है और हिंदी सब्जेक्ट में स्वर व्यंजन का टॉपिक आता है, तो वो आपको जरूर क्या है उसको एक बार ज्वाइन करना है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी आएगा, ये अल्प प्राण होते हैं। क्या होते हैं ये? अल्प प्राण। बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है जातिवाचक संज्ञा। बताइए जातिवाचक संज्ञा आपको बतानी है। चार ऑप्शन आपके सामने, आपको जो भी सही लगता है उसको आपको नोट डाउन कर लेना है। क्या आएगा इसमें जातिवाचक संज्ञा में? चार ऑप्शन में से जल्दी जल्दी इसको नोट डाउन करें। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर एक किया था बिल्कुल सही जवाब है, लड़का है वो क्या है? जातिवाचक संज्ञा है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है कि पाणिनि का विशेषण क्या होगा। पाणिनि का विशेषण आपको बताना है क्या होगा। चार ऑप्शन आपके सामने, बताइए सही जवाब क्या होगा। जल्दी जल्दी इसको आपको जो भी सही लगता है उसको नोट डाउन कर लेना है और जल्दी जल्दी इसको आगे बढ़ते रहना है। तो अपनी तैयारी को क्या है सही तरीके से करें। और अभी एग्जाम्स के बारे में कुछ कह नहीं सकते कि आपका जून में होगा, हो सकता है थोड़ा आगे भी कर दिया जाए, डिले कर दिया जाए, क्योंकि अभी राजस्थान बोर्ड की परीक्षा है वो अभी पूरी नहीं हुई है। तो आगे क्या है उसकी डेट निकलेगी पहले, फिर उसके बाद क्या है नए सिरे से आपकी नई एग्जाम डेट निकाली जाएगी। तो इस भ्रम में न रहें अभी कि आपका एग्जाम जून में होगा। तो ये एक आपके लिए एक बहुत खुशखबरी है कि आपका एग्जाम वो आगे भी खिसक सकता है। तो इसमें आपका जो सही जवाब क्या होगा वो आएगा ऑप्शन नंबर बी आएगा इसमें, पाणिनि जिससे भी किया है बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन नंबर बी आएगा। पाणिनि का विशेषण पूछा था आपसे। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है शक्ति से बनने वाला विशेषण कौन सा है। शक्ति से बनने वाला विशेषण आपसे पूछा है, चार ऑप्शन आपके सामने, बताइए सही जवाब क्या होगा। तो इस तरह से आपसे क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे एग्जाम में, तो आपको ऐसे क्वेश्चन है अच्छी तरह से रट लेने हैं कि कौन से शब्द से कौन सा विशेषण बनता है, संज्ञा और सर्वनाम सभी चीज़ें आपको अच्छी तरह से रटनी है। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर सी किया इसमें बिल्कुल सही जवाब है, अशक्ति आएगा इसमें। बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है कि शुद्ध वाक्य कौन सा है। चारों वाक्यों में से आपको शुद्ध वाक्य बताना है और सही जवाब क्या होगा इसमें बताइए। शुद्ध वाक्य आपको बताना है क्या होगा, और जो भी आपको सही लगता है उसको आपको क्या है नोट डाउन कर लेना है। क्या आएगा इसमें चारों ऑप्शन में से, चारों ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी जल्दी जवाब दें और जो भी आपको सही लगता है उसको आपको नोट डाउन कर लेना है। चार ऑप्शन पढ़ें पहले ध्यान से। तो क्या आएगा इसमें, ऑप्शन नंबर आपका बी है, बिल्कुल सही जवाब है। क्या है, काशी सदा भारतीय संस्कृति का केंद्र रहा है। काशी सदा भारतीय संस्कृति का केंद्र रहा है, ऑप्शन नंबर बी आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है कि शुद्ध वाक्य, फिर आपको बताना है, बताइए शुद्ध वाक्य कौन सा। चार ऑप्शन आपके सामने है, ए बी सी डी, चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं और आपको शुद्ध वाक्य बताना है कौन सा आएगा इसमें। बताइए क्या होगा चार ऑप्शन में से, सही जवाब दे। तो क्या आएगा इसमें, चार ऑप्शन में से आपका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी आएगा कि मैं पुष्प और पक्षी को प्रकृति में सुंदरम मानता हूँ। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है कि चार ऑप्शन में से फिर से बताना है कौन सा होगा और चार ऑप्शन आपके सामने है, बताइए सही जवाब क्या होगा इसमें, क्या आना चाहिए इसमें। तो ये इसमें आएगा ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें। ऑप्शन नंबर ए क्या है, यह आवश्यक नहीं है कि एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की इच्छा का विश्वास करे, बिल्कुल सही जवाब था। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको बताना है शुद्ध वाक्य बताना है, फिर बताइए क्या होगा इन चारों में से। शुद्ध वाक्य छांटिए चारों ऑप्शन में से, क्या आएगा इसमें शुद्ध वाक्य में। तो आपका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें, सॉरी इसमें आपका जो सही जवाब होगा वो आएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या है, उसने हमारे यहाँ मिठाई और दही खाया, बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको शुद्ध वर्तनी छांटनी है, चौदह से लेकर अठारह नंबर क्वेश्चन तक आपको शुद्ध वर्तनी बतानी है। बताइए शुद्ध शब्द कौन सा है इनमें से, शुद्ध शब्द बताइए कौन सा है। चार ऑप्शन आपके सामने, आपको जो भी सही लगता है उसको आपको नोट डाउन कर लेना है।
क्या आएगा इसमें? शुद्ध वर्तनी आपको छांटनी है, बताइए सही जवाब क्या होगा। तो चौदह नंबर क्वेश्चन में आएगी ऑप्शन नंबर बी आएगी इसमें समृद्धि, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। पंद्रह नंबर में बताना आपको क्या आएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन में बताएं कि शुद्ध वर्तनी कौन सी है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, आपको जो भी सही लगता है उसको आपको नोट डाउन कर लेना है। क्या आएगा इसमें शुद्ध वर्तनी बताइए पंद्रह नंबर क्वेश्चन में। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर ए किया बिल्कुल सही है, ए वाला बिल्कुल सही है, निरीक्षण, ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है शुद्ध वर्तनी बतानी है आपको कौन सी है। सोलह नंबर क्वेश्चन में भी आपको शुद्ध वर्तनी बतानी है, बताएं क्या होगा। तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर बी आएगा, इसमें लोलुप होता है, ऑप्शन नंबर बी वाला बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। सत्रह नंबर और अठारह नंबर में बताएं कौन सा सही है। सत्रह और अठारह नंबर में बताएं शुद्ध क्या होगा इसमें। सत्रह नंबर में आएगा ऑप्शन नंबर सी। अठारह में जल्दी से बताइए क्या होगा। सत्रह में आएगा ऑप्शन नंबर सी और अठारह में आएगा आपका ऑप्शन नंबर डी परीक्षा, ऑप्शन नंबर डी और ऑप्शन नंबर सी, यानी सत्रह में ऑप्शन नंबर सी आएगा, अठारह में ऑप्शन नंबर डी आएगा, बिल्कुल सही जवाब था। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है संधि से संबंधित क्वेश्चन आपके। प्राणमुख शब्द में आपको बताना संधि का कौन सा भेद है। प्राणमुख शब्द में आपको बताना है संधि का कौन सा भेद है। चार ऑप्शन आपके सामने, आपको जो भी सही लगता है उसको आपको नोट डाउन कर लेने हैं। तो क्या आएगा इसमें चार ऑप्शन में से जिसने भी ऑप्शन नंबर इसमें सी किया बिल्कुल सही जवाब, व्यंजन संधि है इसमें। क्या है? व्यंजन संधि। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है उद्योग, उद्योग शब्द में आपको बताना है संधि का कौन सा भेद है। उद्योग में संधि बताइए कौन सी है। चार ऑप्शन आपके सामने है, तो क्या आएगी इसमें? ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें भी, व्यंजन संधि है, बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है रामायण में संधि बताना आपको, रामायण में आपको संधि बताना है। चार ऑप्शन में से क्या आएगा? तो चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि रामायण में संधि का कौन सा भेद है। चार ऑप्शन है वो आपके सामने, क्या आएगा? ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें, दीर्घ आएगा इसमें, दीर्घ संधि, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि तपोवन में संधि का कौन सा भेद है। तपोवन में संधि का भेद बताना है आपको कौन सा आएगा इसमें। तपोवन में आपको संधि का भेद बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने, बताइए सही जवाब क्या होगा। तो क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें, विसर्ग संधि, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अहंकार में आपको बताना है संधि का कौन सा भेद है, बताइए। अहंकार शब्द में संधि का भेद बताना आपको कौन सा होगा, बताइए। चारों ऑप्शन में से कौन सा सही जवाब होगा। चारों ऑप्शन आपके सामने हैं, तो क्या आएगा इसमें सही जवाब? अहंकार में होगा आपका ऑप्शन नंबर सी आएगा, व्यंजन संधि है इसमें भी।
कौन सी व्यंजन संधि आएगी? बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है समास से संबंधित आपकी क्वेश्चन है। आप वृत्ति शब्द में आपको समास बताना है कौन सा होगा, या फिर समास का भेद बताइए। चारों ऑप्शन आपके सामने है, चारों ऑप्शन में से आपको बताना है क्या आएगा सही जवाब इसमें। आप में बताना है सही जवाब क्या आएगा इसमें, तत्पुरुष आएगा, ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें बिल्कुल सही जवाब। आप में जो समास है वो तत्पुरुष समास है, तत्पुरुष समास का भेद होगा ये। फिर वशीकरण, वशीकरण में आपको बताना है कि क्या आएगा इसमें, कौन सा समास है वशीकरण में। तो वशीकरण में आएगा option number A, option number A आएगा बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है दस मुख में आपको समास बताना है, दस मुख में आपको समास का भेद बताना है कौन सा आएगा। चारों ऑप्शन आपके सामने, बताइए सही जवाब क्या होगा। तो इसमें आएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बहुब्रीहि आएगा इसमें, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है गुरु दक्षिणा में कौन सा समास है, गुरु दक्षिणा में आपको समास बताना है। चारों ऑप्शन आपको आपके सामने है, बताइए क्या आएगा इसमें। तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर सी तत्पुरुष आएगा इसमें, ऑप्शन नंबर सी आएगा। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। फिर है गिरह, गिरहकट, गिरहकट बताना आपको समास का कौन सा भेद है गिरहकट में। चार ऑप्शन आपके सामने, बताइए सही जवाब क्या होगा। गिरहकट में आपको समास बताना है, चार ऑप्शन आपके सामने है, कौन सा आएगा इसमें। तो गिरहकट में आपका जो समास ऑप्शन नंबर बी आएगा इसमें तत्पुरुष, बिल्कुल सही जवाब था ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि इसमें अशुद्ध पर्यायवाची बताना आपको, दांत का अशुद्ध पर्यायवाची कौन सा है, चार ऑप्शन में से बताइए, बताइए क्या आएगा इसमें। अशुद्ध पर्यायवाची कौन सा है इसमें, ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें दाड़िम। अशुद्ध पर्यायवाची आपसे पूछे जा रहे हैं और आपको बताना है कि चारों में से एक है वो पर्यायवाची नहीं है, बाकी तीन क्या पर्यायवाची है, दसन है, रदन है और दांत है, ये दंत है, ये दांत के पर्यायवाची होते हैं। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कपीश्वर, कपीश्वर का आपको बताना है कि अशुद्ध पर्यायवाची कौन सा है इसमें, कपीश्वर में। चार ऑप्शन में से कौन सा सही होगा बताइए। कपीश्वर में अशुद्ध पर्यायवाची आपको बताना है, चारों ऑप्शन आपके सामने, क्या आएगा इसमें। अशुद्ध पर्यायवाची होगा ऑप्शन नंबर बी आएगा केशव, केशव है अशुद्ध पर्यायवाची, बाकी अंजनी पुत्र है, पवन सुत है, केसरी अंदर बिल्कुल सही जवाब थे। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है तीर का अशुद्ध पर्यायवाची कौन सा है इसमें, तीर का अशुद्ध पर्यायवाची कौन सा है बताइए। चार ऑप्शन आपके सामने है, चारों में से आपको बताना है कि तीर का अशुद्ध पर्यायवाची है वो कौन सा है। चार ऑप्शन में से तो जिसने भी ऑप्शन नंबर ए चुना है बिल्कुल सही जवाब है। तार है वो क्या है, तीर का अशुद्ध पर्यायवाची है। बाकी सर, नाराज और बाण तीनों क्या है, तीर के पर्यायवाची है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है मुनि का अशुद्ध पर्यायवाची कौन सा है। मुनि का अशुद्ध पर्यायवाची बताना आपको क्या आएगा इसमें। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर बी किया है मिहिप, ये क्या है? शुद्ध पर्यायवाची है। मखयति, मुक्त पुरुष और तापस तीनों क्या है? मुनि के पर्यायवाची है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर आपको बताना है विलोम शब्द वाले क्वेश्चन है आपके। पूर्णिमा का आपको विलोम बताना है, पूर्णिमा का आपको विलोम बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने बताइए सही जवाब क्या होगा इसमें। तो जल्दी जल्दी जवाब दे, क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर इसमें आएगा सी, अमावस्या आएगा, बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर आपको बताना है सौभाग्य का आपको बताना है सही विलोम शब्द क्या होगा। सौभाग्य का विलोम शब्द बताइए, चार ऑप्शन आपके सामने है, क्या आएगा इसमें? तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें, दुर्भाग्य। ऑप्शन नंबर सी जिसने किया बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर आपको बताना है व्यास का, व्यास का अशुद्ध पर्यायवाची बताना है आपको, सॉरी व्यास का विलोम शब्द बताना है इसमें। व्यास का विलोम शब्द क्या होगा? चार ऑप्शन आपके सामने है, बताइए सही जवाब क्या होगा इसमें। तो व्यास का होगा ऑप्शन नंबर डी, संश्लेषण आएगा इसमें, बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर ऋण का बताना आपको, ऋण का विलोम क्या होता है? ऋण का विलोम बताएं चार ऑप्शन में से, तो क्या होगा इसमें? उऋण होगा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर आपको बताना है कि वाक्यांश के लिए एक शब्द जिसकी काया बहुत बड़ी हो, जिसकी काया बहुत बड़ी हो उसको क्या बोलते हैं? ऑप्शन नंबर ए क्या है विशालकाय, फिर क्या है दीर्घकाय, ऑप्शन नंबर सी क्या है भीमकाय, ऑप्शन नंबर डी क्या है व्रतकाय। तो चार ऑप्शन में से आपको बताना है सही जवाब क्या होगा। तो क्या होगा? जिसकी काया बहुत बड़ी हो उसको बोलते हैं दीर्घकाय, दीर्घकाय बता रखा है इसमें। बाकी देख लेना एक बार, विशालकाय में भी हो सकता है इसमें, एक बार बताना इसमें कि ऑप्शन नंबर बी सही है क्या। फिर है न बहुत ठंडा न बहुत गर्म, न बहुत ठंडा न बहुत गर्म में बताना आपको कि इसको क्या बोलते हैं। न बहुत ठंडा न बहुत गर्म को क्या बोलते हैं चार ऑप्शन में से। तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर बी समशीतोष्ण आएगा इसमें, ऑप्शन नंबर बी जिसने किया बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर आपको बताना है किसी वस्तु को अच्छी तरह खोजना, किसी वस्तु को अच्छी तरह खोजना, इसके लिए कौन सा मुहावरा सटीक बैठेगा। इसके लिए आपको मुहावरा बताना है इस अर्थ के लिए कि किसी वस्तु को अच्छी तरह से खोजना कौन सा मुहावरा है वो सही बैठेगा इन चारों में से, बताइए। चार ऑप्शन आपके सामने है, जिसने भी ऑप्शन नंबर बी किया इसमें चिराग लेकर ढूंढना बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन नंबर बी आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर आपको बताना है सह लेना, सह लेना अर्थ के लिए कौन सा मुहावरा सटीक बैठेगा। सह लेना मुहावरे अर्थ के लिए आपको मुहावरा बताना है, चार ऑप्शन आपके सामने है। चू न करना, गुस्सा पीना, जीती मक्खी निकलना और गांठ गांठ में बांधना, इन चारों में से आपको बताना है सही जवाब क्या होगा इसके लिए। क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर ए आएगा, बिल्कुल सही जवाब। जिसने भी ऑप्शन नंबर ए किया है चूना करना बिल्कुल सही जवाब है।
तो ये तो हो गया आपके हिन्दी व्याकरण के चालीस क्वेश्चन। अब आपको आपका काम बताइए क्या क्या करना है। अब आपको बताना है इन चालीस में से आपके कितने नंबर आए हैं और आपको ये वीडियो कैसा लगा, और अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर किया करो, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ में आपको क्या बेल आइकन है वो भी प्रेस कर लेना है, ताकि जब भी कोई नया वीडियो डाल जाए आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जैसे कि कल रात आठ बजे माननीय हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने क्या घोषणा की है लॉकडाउन की, इक्कीस दिन के लिए, उसका पालन जरूर करें। चौदह अप्रैल तक आपको अपने घरों में क्या रहना है और एक जिम्मेदारी जिम्मेदार नागरिक बन के जिम्मेदारी को आपको पूरा करना है। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।